Welcome to facilitators plus, Pakistan का पहला और वाहिद इंडस्ट्रियल बिजनेस डिजिटल प्लेटफॉर्म जो ना सिर्फ industrial equipments and parts provide करता है, बल्कि आपको industrial business training, technical guidance और ऑनलाइन कंसल्टेशन सर्विसेज भी फराहम करता है। यही वजह है, इससे बेहतर और फ़ायदेमंद कहीं नहीं।
अस्सलाम वालेकुम, welcome to facilitators plus. आज मेरे पास है Buck Converter, इसको आज मैं Elaborate करूंगी। इस Buck Converter का मकसद ये होता है, हम इसके अंदर इनपुट वोल्टेज देते हैं और ये हमें डिक्रीज़ करके रेगुलेटेड आउटपुट वोल्टेज देता है। ये एस एम पी एस प्रिंसिपल के ऊपर वर्क करता है, यानी स्विच्ड मोड power supply. ये फ्रीक्वेंसी को वेरी करते हुए रेगुलेटेड आउटपुट वोल्टेज देता है, यानी आउटपुट में आपको without any variation smooth voltage मिलते हैं। सो हम इसे वोल्टेज देते हैं और ये हमें हमारे रिक्वायर्ड वोल्टेज डिक्रीज़ करके प्रोवाइड करता है। जैसे कि अगर हमारे पास power supply 12 वोल्ट की है या हमारे पास 24 वोल्ट की है और अगर हमें 5 वोल्ट चाहिए तो हम इसके ज़रिए इसकी इनपुट में वही 24 वोल्ट्स की power supply देंगे और इससे आउटपुट से हम 5 वोल्ट सेट कर देंगे। इसके ऊपर ये वेरिएबल रजिस्टर लगा हुआ है जिससे हम अपने रेगुलेटेड वोल्टेज सेट कर सकते हैं। तो यहाँ से हम रेगुलेटेड वोल्टेज सेट करेंगे और इसके आउटपुट में से 5 वोल्ट डीसी हासिल कर सकेंगे। सो, हम यहाँ पे इनपुट वोल्टेज देंगे और यहाँ से इसके ऊपर जैसे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इनपुट जहाँ पे एन लिखा हुआ है, ये एन और ये एन, इस एन के साथ प्लस लगा, ये इनपुट यानी पॉजिटिव की है और ये नेगेटिव की है। सो सेम यहाँ पे भी आउटपुट पे भी आउट के साथ यहाँ प्लस लिखा है तो ये पॉजिटिव की है और ये माइनस यानी ये नेगेटिव की है। इसके इनपुट वोल्टेज है 4.75 से लेकर 35 वोल्ट तक और इसके आउटपुट वोल्टेज हैं 1.25 से लेकर 26 वोल्ट तक। इसकी कन्वर्जन एफिशिएंसी 90% से ज़्यादा की होती है। इसकी बहुत बड़ी स्पेशलिटी ये है कि जो हम इसे इनपुट वोल्टेज देते हैं, जैसे अगर हम इसे 24 इनपुट वोल्टेज दे रहे हैं और हमने 5 आउटपुट वोल्टेज सेट किए हुए हैं, तो जो बाकी के वोल्टेज हैं वो उन्हें ज़ाया नहीं करता है, वो उन्हें करंट में कन्वर्ट कर देता है और आपकी आउटपुट की पावर बढ़ा देता है। इसके आउटपुट में हम 2 एम्पेयर का लोड अप्लाई कर सकते हैं। वैसे इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है 3 एम्पेयर की, लेकिन हमें जो इसके नॉर्मल एम्पेयर हैं वो हैं 2 एम्पेयर। सो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम 2 एम्पेयर तक इसके ऊपर लोड दें, नहीं तो मैक्सिमम जो है वो है 3 एम्पेयर, इससे ज़्यादा ये बर्दाश्त नहीं करेगा। सो, अब मैं आपको बताती हूँ कि ये था हमारा बक कन, ये है हमारा buck converter. Buck converter का मॉडल है। आप इसे कहीं से भी परचेज़ कर सकते हैं, आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। इसकी जो प्राइस रेंज है वो 150 से लेकर 200 तक है। ये बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा। सो, अब हम मैं आपको बताती हूँ कि हम इसे कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास एक power supply है जो 24 वोल्ट की है, एग्जांपल दे रही हूँ, अगर वो 24 वोल्ट की है और अगर आपको वोल्ट चाहिए हैं 5, फाइव वोल्ट चाहिए। फ़र्ज़ करेंगे आपने मोबाइल एक चार्ज करना है, आपके पास एक मोबाइल है जिसको चार्ज करने के लिए आपको फाइव वोल्ट रिक्वायर्ड है, लेकिन आपके पास एक power supply है जो कि आपको ट्वेंटी फोर वोल्ट आउटपुट दे रही है। सो, अब आप क्या करेंगे, आप power supply के आउटपुट इसकी इनपुट में लगा देंगे। अब इनपुट में आप देख सकते हैं यहाँ पे एन के साथ लिखा हुआ है प्लस, यहाँ पे एन के साथ प्लस लिखा हुआ है यानी ये पॉजिटिव का साइन है, और यहाँ पे एन के साथ लिखा हुआ है नेगेटिव माइनस लिखा हुआ है यानी ये नेगेटिव का साइन है। सो, जब हम अपनी power supply की जो पॉजिटिव जो power supply की हमारी पॉजिटिव वायर होगी वो हम यहाँ पे लगाएंगे और नेगेटिव की हम यहाँ पे लगाएंगे। सो सेम यहाँ पे भी यहाँ पे भी हम आउटपुट पे जो पॉजिटिव की वायर होगी वो यहाँ पे लगाएंगे और नेगेटिव की वायर यहाँ पे लगाएंगे। सो, यहाँ पे हम लगाने के बाद इस जो आपको वेरिएबल रजिस्टर नज़र आ रहा है इसके ऊपर आप इसके ज़रिए अपने रेगुलेटेड वोल्टेज सेट कर सकते हैं। ये आपको नज़र आ रहा है, आप इस आप इसको टर्न करेंगे और इसको टर्न करें, आप जितना भी इसे घुमाएंगे इसे रोटेट करेंगे, सो यहाँ पे आपके रेगुलेटेड वोल्टेज सेट हो, होते जाएंगे जिसको आप अपने मीटर के ज़रिए चेक कर सकते हैं। सो यहाँ पे आप अपने रेगुलेटेड वोल्टेज यहाँ से सेट करेंगे और आउटपुट की जो प्लस है यहाँ पे आप पॉजिटिव की और यहाँ पे जो माइनस है यहाँ पे नेगेटिव की वायर लगा के आप अपने आउटपुट वोल्टेज हासिल कर सकेंगे।
अगर आप भी अपना टैलेंट लोगों तक पहुंचाने और सिखाने की गर्ज से अपनी टेक्निकल वीडियोस हमारी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपलोड करवाना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर अभी राब्ता करें।
सो, यहाँ पे अब आप क्या कर सकेंगे, अगर आप चाहते हैं कि आप मोबाइल चार्जर मोबाइल चार्ज करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे आप यहाँ पे पॉजिटिव की वायर यहाँ नेगेटिव की वायर लगा के आप आगे लगा सकते हैं यूएसबी का, आप यूएसबी की पोर्ट यहाँ पे आगे लगा सकते हैं और उसके आगे आप अपने मोबाइल की जो हमारे मोबाइल की डाटा केबल होती है वो आप वहाँ पे लगा के अपने मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं। सो, इसी तरीके से सिर्फ सिर्फ मोबाइल ही नहीं बल्कि तमाम वो चीज़ें जिनको आप यूज़ करना चाहते हैं लेकिन अगर आपके पास रिक्वायर्ड वोल्टेज नहीं है, आपके पास रिक्वायर्ड वोल्टेज से ज़्यादा वोल्टेज हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसी Buck Converter के ज़रिए उससे अपने जो वोल्ट हैं वो आप उन्हें रेगुलेटेड करके यहाँ से सेट कर सकते हैं। इससे होगा ये कि अगर पीछे से आपके power supply में भी कोई भी वेरिएशन आ रही हो तो आपका जो बक है वो उन वेरिएशंस को ख़त्म करके आपको ओनली रेगुलेटेड वोल्टेज देगा जो कि आपने सेट किए होंगे। और ऐसा होता है कि आपको पास होती है नाइन वोल्ट आपके पास आ रहे होते हैं लेकिन आपको फोर वोल्ट चाहिए होते हैं, या आप ज़रूरी नहीं आपको सिर्फ फाइव वोल्ट या इतने वोल्ट चाहिए, आपको बारह वोल्ट भी चाहिए हो सकते हैं। सो आप क्या करेंगे, आप वही सेम इसी तरीके से अपने बारह वोल्ट अगर आप हासिल करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे ट्वेंटी फोर वोल्ट की सप्लाई देंगे और यहाँ से आप ट्वेल्व वोल्ट हासिल करेंगे। अगर आप ट्वेल्व की जगह आपके पास ट्वेल्व वोल्ट की power supply तो आप यहाँ ट्वेल्व वोल्ट देंगे और यहाँ से जितने भी वोल्ट आप वोल्ट आपको रिक्वायर्ड हैं तो आप इसके आउटपुट से उतने वोल्ट हासिल कर सकेंगे। सो, जो इसके पीछे है ये हमारा Buck Converter का मॉडल है L M two five nine six. यहाँ पे भी आपको नज़र आ रहा है आउट, जैसे आपको आगे नज़र आ रहा था ना ये आउट के साथ प्लस और आउट माइनस, यहाँ प्लस माइनस आ रहा है। सो, आप इसको पीछे से भी देख सकते हैं।
यहाँ पे आगे और यहाँ पे और ये पीछे, पीछे भी आपको out, out plus, out minus और इन प्लस और इन माइनस आपको नज़र आ रहा है। सो ये है हमारा बक। सो अब मैं आपको बताती हूँ आप इसको किस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने आपको अब एक, एक एग्जांपल देती हूँ। जैसे कि मेरे पास एक ये है, एक बॉक्स है, एक बॉटल है, इसके अंदर मैंने एक बूस्ट कन्वर्टर को यूज़ किया है। जैसे ये Buck Converter है तो इसके अंदर बूस्ट कन्वर्टर है। तो बूस्ट कन्वर्टर को मैंने क्या किया है, एक बॉटल के अंदर मैंने इसको फिक्स कर दिया है। मैं आपको दिखाती हूँ कि इस तरह से हमारा है बूस्ट कन्वर्टर। तो यहाँ पे हमने इनपुट की वायरिंग की है। इनपुट की वायरिंग के लिए हमने जो यहाँ पे हमने यूएसबी की पोर्ट को यूज़ किया है। तो यहाँ पे हम इनपुट इस पोर्ट से देंगे और उसके बाद जो आउटपुट की हमने सेट की है वो हमारी है ये वाली। ये वाली इस पोर्ट से हम आउटपुट वोल्टेज हासिल करेंगे। मैंने इसके आउटपुट वोल्टेज जो हैं वो 12 वोल्ट डीसी सेट किए हुए हैं। सो हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको इनपुट देंगे और यहाँ से आउटपुट वोल्टेज हासिल करेंगे। जिस तरह हमने इसके ऊपर ये वाली पोर्ट्स लगाई हुई हैं, आप भी इसके ऊपर कोई भी पोर्ट्स लगा के इसको बहुत खूबसूरत तैयार कर सकते हैं। सो, जैसे कि हमने इसके अंदर से बंद के ये बहुत खूबसूरत भी लग रहा है और इसके साथ होगा ये, जिस तरह हमने इस बॉटल में इसको बंद कर दिया, इससे होगा ये कि ये पूरी तरह से सेफ़ हो गई है और इसको अब कोई भी चीज़ हार्म नहीं कर सकती। तो अब ये किसी तरह से भी हार्म नहीं होगी। और हमने यहाँ पे किया यह है, जिस तरह के आ, इसके ऊपर हमने टू केबल टाइज लगा दी हैं ताकि अगर वायर को कोई भी खींचे या कुछ भी इस वायर को हो तो यहाँ पे कोई फ़र्क ना आए। सो मैं इसे जितना भी अपनी तरफ पुल करूँगी इसको कुछ भी नहीं होगा। सो यहाँ पे हम क्या करें, इसे वापस वापस बाहर निकाल देंगे और इसको बंद कर देंगे। तो आप अपने बक, बक को इसी तरह से यूज़ कर सकते हैं अपने रेगुलेटेड वोल्टेज हासिल करने के लिए। आप भी इसके इनपुट में इसकी इन, आप इसकी इन में अपने इनपुट की पावर सप्लाई की वायरिंग कर दें, यहाँ पे आउटपुट की कर दें and then you will get your regulated voltage. So ये है हमारा Buck Converter. तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपकी वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर आप इसके प्रैक्टिकल डेमोस देखना चाहते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन पहुंचते रहें। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको और कौन से टॉपिक की वीडियोस चाहिए हैं। और आप और अगर कोई भी सवाल आपके जहन में हो तो आप हमसे वो भी कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।
अल्हम्दुलिल्लाह, हम 25 साल से ज़ायद अरसा कामयाबी के साथ इंडस्ट्रियल automation सर्विसेज और प्रोडक्ट्स पूरे पाकिस्तान में फ्राहम कर रहे हैं। हमारे साथ बहुत से इंडस्ट्रियलिस्ट्स और खुश मुतमईन कस्टमर्स मुंसलिक हैं। तो अगर आप भी 100% सेटिस्फैक्शन के साथ repairing solution, reliable and trustworthy support और automation कंसल्टेंसी चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर अभी राब्ता करें।